Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप call forwarding करना चाहो दूसरे नंबर पे अपने सिम कार्ड का, आपका कोई भी सिम कार्ड हो, अगर आप उसका call forwarding करना चाहो किसी दूसरे नंबर पे, तो किस कोड की मदद से आप call forwarding कर सकते हो, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं कि call forwarding कैसे किया जाता है किसी भी सिम कार्ड का। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने डायलर को ओपन कर लेना है और डायलर को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको डायल करना है स्टार टू वन स्टार। उसके बाद यहाँ पर आपको जिस नंबर पे call forwarding करना रहेगा फ्रेंड्स, मान लीजिए इस सिम कार्ड का call forwarding जिस नंबर पे आपको करना रहेगा उस नंबर को आपको अब यहाँ पर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको लास्ट में हैच लगा देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने सिम कार्ड से यहाँ पर डायल कर देना है और जैसे ही डायल करेंगे फ्रेंड्स, जैसे ही आपकी call forwarding स्टार्ट होगी, यहाँ पर आपको लिखा हुआ आ जाएगा call forwarding registration was successfully, इस तरीके से लिखा हुआ आ जाता है। तो आपके सिम कार्ड की call forwarding होने लगेगी जिस नंबर को आपने वहां पर डाला होगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप call forwarding कर सकते हो किसी भी सिम कार्ड का। अब मान लीजिए फ्रेंड्स, आप call forwarding को हटाना चाहते हो, call forwarding को बंद करना चाहते हो, उस नंबर पे आपकी call forward ना हो, ऐसा अगर आप अब करना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको कोड डायल करना है। तो उसके लिए कोड है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको हैश लगाना है, उसके बाद डबल जीरो, उसके बाद टू, उसके बाद लास्ट में हैश लगाना है। इस तरीके से आपको कोड डायल कर देना उसी सिम कार्ड से जिस सिम से आपने call forwarding किया था। उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा call forwarding service has been disabled. तो इस तरीके से लिखा हुआ आ जाता है तो आपकी call forwarding बंद हो जाएगी, यानी कि call forward जो जिस नंबर पे हो रही थी उस नंबर पर आपकी call forwarding बंद हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप call forwarding करना चाहो तो call forwarding कर सकते हो। अब बट अगर आप चाहते हो उसे बंद भी करना call forward को, तो इसी तरीके से आप बंद भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो में पूरी जानकारी दे दिया हूं। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।